Hello everyone, जैसे कि हमने पिछली वीडियो में देखी थी कि xray की डिस्कवरी और xray की प्रॉपर्टीज़ के बारे में। सो xray की जो डिस्कवरी है डब्ल्यू सी रॉन्टजन ने की थी। xray की डिस्कवरी डब्ल्यू सी रॉन्टजन ने की थी 1895 में। 8 नवंबर 1895 में xray की डिस्कवरी की थी डब्ल्यू सी रॉन्टजन ने। इस वीडियो में हमने देख, हम लोग देखने वाले हैं कि xray tube क्या होता है और प्रोडक्शन ऑफ xray जो है वो कैसी होती है। xray tube क्या होता है और प्रोडक्शन ऑफ xray जो है वो कैसी होती है। सो xray tube जो होती है वो बेसिकली एक डिवाइस होता है जिसके वजह से एक्सरेज का प्रोडक्शन होता है। सो, जो xray tube की दो बेसिक कंपोनेंट्स होती हैं वो होती हैं cathode और anode. जो xray tube की दो बेसिक कंपोनेंट्स होती हैं वो होती हैं cathode और anode. जो cathode होती है वो होती है नेगेटिवली चार्ज और जो anode होता है वो होता है पॉजिटिवली चार्ज। जो cathode होता है वो नेगेटिवली चार्ज एंड जो anode होता है वो होता है पॉजिटिवली चार्ज। cathode जो होता है उसके पास एक filament होता है जो कि टंगस्टन का बना होता है। cathode जो होता है, ये जो cathode का filament है ये किसका बना होता है? ये बना होता है टंगस्टन का। cathode का जो filament है ये टंगस्टन का बना होता है। सो ये जो filament है टंगस्टन का ही क्यों बना होता है और किसी मेटल का क्यों नहीं बना होता? ये जो filament है टंगस्टन का इसलिए बना होता है क्योंकि टंगस्टन के पास हाई मेल्टिंग पावर होती है। टंगस्टन के पास जो होती है वो होती है हाई मेल्टिंग पावर होती है। जो टंगस्टन की high melting power about 3400 degree Celsius होती है और इसका जो एटॉमिक नंबर होता है वो भी ज़्यादा होता है। सो, जब भी cathode को किस कोई भी सफिशिएंट एनर्जी यानी जब इलेक्ट्रिसिटी दी जाएगी तो ये गर्म हो जाएगा। हमने फिजिक्स में पढ़ा है किसी भी मेटल, कोई भी यूनिवर्सल मेटल है उसको हम हीट सप्लाई करेंगे तो उसमें से थर्मियन का प्रोडक्शन होगा, उसमें से जो है थर्मियंस का प्रोडक्शन होगा, थर्मियंस यानी इलेक्ट्रॉन्स का जो है प्रोडक्शन होगा। तो वैसे ही जब हम इस cathode को इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करेंगे तो ये cathode गर्म हो जाएगा और फर्दर जो है इलेक्ट्रॉन क्लाउड यानी थर्मियंस या इलेक्ट्रॉन का जो है प्रोडक्शन हो जाएगा। अब इलेक्ट्रॉन का जो है प्रोडक्शन हो चुका है। सो इसको एक जो है सफिशिएंट काइनेटिक एनर्जी चाहिए। इस इलेक्ट्रॉन को जो है एक सफिशिएंट काइनेटिक एनर्जी चाहिए ताकि ये जाके इस anode के टारगेट पर हिट कर चुके। सो ये anode एंड cathode जो है ये एक सर्किट से कनेक्ट होता है जो इन दोनों को हाई वोल्टेज प्रोवाइड करते हैं। यहाँ पर है पॉजिटिव और यहाँ पर है नेगेटिव।
अब जैसे कि हमको पता है जब भी जो है करंट फ्लो करता है वो हमेशा पॉजिटिव टू नेगेटिव फ्लो करता है। जब भी करंट कोई फ्लो करता है वो हमेशा पॉजिटिव टू नेगेटिव फ्लो करता है। और जो हमारे इलेक्ट्रॉन्स है, हमने फिजिक्स में पढ़ा हुआ है कि जो हमारे इलेक्ट्रॉन्स है वो हमेशा करंट के अपोजिट डायरेक्शन में फ्लो करते हैं। यानी जो हमारी करंट है वो इस डायरेक्शन में अगर फ्लो कर रही है तो हमारे इलेक्ट्रॉन जो है इसी डायरेक्शन में फ्लो कर रही है। सो ये जो हाई वोल्टेज है इस थर्मियोनिक एमिशन को जब ये प्रोवाइड होंगे तो ये काइनेटिक कोई भी किसी काइनेटिक एनर्जी जाके इस पर स्ट्राइक करेगी, ये काइनेटिक एनर्जी जाके इस पर स्ट्राइक करेगी, इस anode के टारगेट पे स्ट्राइक करेगी। As a result of which जो है हमारे जो है फोटोन्स जो है रिलीज होंगे, प्रोड्यूस होंगे। जो हमारे फोटोन्स है वो प्रोड्यूस होंगे। और ये जो हमारे फोटोन्स है ये इसी को हम कहते हैं एक्सरेज। ये जो हमारे फोटोन्स है इन्हीं को हम कहते हैं एक्सरेज। अब जो हमारे फोटोन्स प्रोड्यूस होंगे उसमें से जो है 99%, उसमें से हमारे 99% जो है वो हीट होती है। जो हमारे फोटोन्स प्रोड्यूस होते हैं उसमें से हमारे 99% हीट होती है और जो 1% बच जाती हैं वो होती है हमारे यूज़फुल एक्सरेज। जो है 1% जो हो जाती है वो होती है हमारी यूज़फुल एक्सरेज। फिर से cathode को हमने सफिशिएंट इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड की। सो क्या हुआ, जब हमने cathode को सफिशिएंट इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड की तो थर्मियन का प्रोडक्शन हुआ, यानी इलेक्ट्रॉन्स का जो है हमारा प्रोडक्शन हुआ। जब इन इलेक्ट्रॉन्स को जो है हमने हाई वोल्टेज सप्लाई दिया तो ये हाई काइनेटिक एनर्जी से इस anode के टारगेट पे इनने स्ट्राइक किया। जब इनने इस anode के टारगेट पे स्ट्राइक किया as a result of which जो है एक्सरेज का प्रोडक्शन हुआ। अब जो एक्सरे प्रोड्यूस हुई है उसमें से 99% जो है हीट है और 1% है जो यूजफुल एक्सरेज है जो इस xray tube से बाहर आती है। ओके, नाउ अब ये जो xray tube है इसको जो है हम एक ट्यूब के अंदर, जो ये ट्यूब है इसको हम कहते हैं, जो ये हमारा ये ट्यूब है इसको हम कहते हैं पायरेक्स ट्यूब, इसको हम कहते हैं पायरेक्स ट्यूब। सो इसको हम पायरेक्स ट्यूब जो होती है, पायरेक्स ट्यूब, पायरेक्स ग्लास होता है, एक पायरेक्स ट्यूब जो होता है एक ग्लास होता है, ये कोई नॉर्मल ग्लास नहीं होता। ये जो पायरेक्स ग्लास होता है ये हीट को जो है बर्दाश्त कर सकता है, यानी हीट रेजिस्टेंट होता है ये पायरेक्स ग्लास ट्यूब। ये जो पूरा ट्यूब होता है ये इसके अंदर होता है वैक्यूम। ये वैक्यूम इसलिए प्रोवाइड किया जाता है क्योंकि अगर इस ट्यूब के अंदर कहीं से भी एयर आ गया तो ये जो इलेक्ट्रॉन्स है ये anode पे स्ट्राइक नहीं कर पाएंगे, ये वापस किसी डायरेक्शन में कहीं भी स्कैटर्ड हो जाएंगे। ठीक है, अगर इस ट्यूब के अंदर वैक्यूम नहीं होता तो जो हमारे ये इलेक्ट्रॉन्स हैं वो ये anode पे स्ट्राइक कर ही नहीं पाएंगे, सारे स्कैटर्ड हो जाएंगे किसी भी डायरेक्शन में या बाउंस बैक हो जाएंगे। ओके, नाउ जो ये हमारा cathode होता है इसके ऊपर जो ये चीज़ होती है इसको हम कहते हैं focusing cup. Cathode के ऊपर जो इस, ये चीज़ होती है इसको हम कहते हैं focusing cup.
इसका काम क्या होता है कि जैसे जो ये cathode, इसने जितने भी थर्मियंस का प्रोडक्शन किया है वो इसको इस फोकल स्पॉट पे जो है स्ट्राइक करवाएं, यानी इनको जो ये हमारे इलेक्ट्रॉन्स है इसको इस पे जो है फोकस करें। ये हमारे focusing cup का फंक्शन होता है। ये होते हैं हमारे फोकल टारगेट, फोकल टारगेट और टारगेट स्पॉट। ये जो हमारे होते हैं anode पे, ये होते हैं फोकल टारगेट और टारगेट स्पॉट। ये जो है ये भी हमारे सेम टंगस्टन मटेरियल से बने होते हैं। मैंने बताया टंगस्टन की हाई मेल्टिंग पावर होती है। cathode के दो कंपोनेंट होते हैं, एक होता है हमारा टंगस्टन का filament, एक होता है focusing cup. Anode जो है वो कॉपर का बना होता है, anode जो है वो कॉपर का बना होता है और इसके पास फोकल स्पॉट होता है जहाँ पे जो है थर्मियंस आके स्ट्राइक करते हैं एंड एक्सरेज का प्रोडक्शन होता है। ये सब एक पायरेक्स ग्लास के अंदर इनक्लोज होता है। ये दोनों कंपोनेंट cathode एंड anode जो है ये एक पायरेक्स ग्लास ट्यूब के अंदर इंक्लोज होते हैं। पायरेक्स ग्लास ट्यूब जो होती है वो हीट रेजिस्टेंट होती है। नाउ तो देख लेते हैं हम लोग xray tube को। xray tube को हम लोग कूलिंग ट्यूब भी कहते हैं, Coolidge tube भी कहते हैं। xray tube को हम लोग Coolidge tube भी कहते हैं। xray की डिस्कवरी करवाई थी सर डब्ल्यू सी रॉन्टजन ने 1895 में। xray के अंदर बेसिकली तीन कंपोनेंट होते हैं, cathode, anode and glass envelope और glass tube. Cathode negatively charge होता है, anode पॉजिटिवली चार्ज होता है। cathode के पास दो एलिमेंट होते हैं, focusing cup and filament. Filament जो है टंगस्टन का बना होता है। टंगस्टन का इसलिए बना होता है क्योंकि टंगस्टन की हाई मेल्टिंग पावर होती है और anode के पास जो कंपोनेंट होते हैं anode कॉपर का बना होता है और उसके पास जो फोकल टारगेट होता है वो भी टंगस्टन का बना होता है। जब cathode को सफिशिएंट एनर्जी प्रोवाइड की जाती है यानी इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड की जाती है, सो ये हीट हो जाता है और इलेक्ट्रॉन्स का प्रोडक्शन होता है। जो electrons kinetic energy, sufficient kinetic energy से जाके anode पे स्ट्राइक करते हैं तो हमारे एक्सरेज का जो है प्रोडक्शन होता है। एक्सरेज का जो प्रोडक्शन होता है उसमें से 99% हीट होती है और 1% जो होते हैं वो यूजफुल xray होते हैं जो डायग्नोस्टिक पर्पस के लिए यूज़ होते हैं। ये जो है पायरेक्स ग्लास के अंदर वैक्यूम होता है। वैक्यूम इसके अंदर इसलिए होता है ताकि कोई भी एयर पार्टिकल्स इलेक्ट्रॉन्स के बीच में आ जाएं तो जितने भी हमारे इलेक्ट्रॉन्स हैं वो स्कैटर्ड हो जाएंगे और वो फोकल स्पॉट के पास नहीं पहुंच पाएंगे।